2021 में Haryana सरकार ने निजी क्षेत्र में राज्य के युवाओं को 75% आरक्षण देने वाला बिल लोक विधानसभा में पारित किया था। क्या राज्य निजी क्षेत्र में इस प्रकार के प्रावधान बनाने में स्वतंत्र है? क्या संविधान में इसका उल्लेख किया गया है? ये दो क्वेश्चन उनके हैं सर।
Haryana में बिल बना है क्या? वो तो कानून भी बन गया, लागू भी हो गया, 15 जनवरी 2022 को लागू भी हो गया।
हाँ, 15 जनवरी को लागू हो गया। बिल्कुल सर।
दो प्रश्न हैं, बड़े अच्छे प्रश्न हैं। ये एक्चुअल में प्रश्न ये है कि Haryana में जो प्राइवेट सेक्टर में 75% जो रिजर्वेशन की जो प्रावधान किया गया है उसके बारे में प्रश्न है कि क्या सरकार ऐसा कर सकती है क्या? देखो, मैं इसके दो तीन प्रावधान आपके सामने रखूँ तो इससे पूरी तस्वीर साफ हो जाएगी। इसमें दो तीन बातें हैं।
जी सर।
ये जो प्रावधान किया गया है ये प्रावधान उन प्राइवेट सेक्टर के लिए किया गया है और ये प्रावधान वहाँ किया गया है जहाँ पर जो जॉब है जिसमें तनख्वाह जो है तीस हजार रुपये से अधिक नहीं होनी चाहिए।
बिल्कुल
तीस हजार रुपये से जहाँ तनख्वाह अधिक होगी वहाँ ये बात लागू नहीं होगी।
लागू नहीं होगी।
एक दूसरी बात, ये वहाँ उन संस्थानों के लिए है जो प्राइवेट सेक्टर की तो है लेकिन जिसमें कम से कम दस लोग काम करते हो।
बिल्कुल।
अब देखिए, प्राइवेट सेक्टर में रिजर्वेशन, वो भी 75% रिजर्वेशन और वो भी सरकार के कानून के द्वारा रिजर्वेशन। ये तीन बातें हैं सर।
बिल्कुल बिल्कुल।
भारतीय संविधान का अनुच्छेद 16 और भारतीय संविधान का अनुच्छेद 14 यहां पर अपने को टच करने पड़ेंगे।
चौदह
अनुच्छेद 14 हम सबको विधि के समक्ष समानता का अधिकार देता है और सर अनुच्छेद जो 16 है वो ये कहता है कि हमको राइट टू एम्प्लॉयमेंट है, हमको रोजगार प्राप्त करने का अधिकार है। लेकिन सर आप अनुच्छेद सोलह दो को देखोगे तो आपको मालूम पड़ेगा अनुच्छेद सोलह दो में साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि राज्य रोजगार देते समय किसी व्यक्ति के साथ जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, उसके लिंग के आधार पर, उसकी नस्ल के आधार पर, उसके बर्थ प्लेस यानी उसके जन्म स्थान के आधार पर, उसके रेजिडेंस यानी उसके निवास स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकता है।
जन्म स्थान के।
सर ये जो Haryana का जो कानून बना है जो 15 जनवरी 2022 को लागू हुआ, इसमें ये जो प्रावधान किया गया ये Haryana के लोगों के लिए है, ये Haryana के लोगों के लिए, और ऐसी फैक्ट्रीज पर, ऐसे कल कारखानों पर, ऐसे निजी सेक्टर पर लागू नहीं होगा जहां पर बाहर के लोग काम करते हैं, जैसे भट्टे वगैरह है।
हाँ, ये Haryana के लोग हैं। हाँ जी सर।
भट्टे के लिए वहां Haryana के लोग उपलब्ध नहीं होते तो वो यूपी से लोग आते हैं। ये मैंने सब उस एक्ट में देखा है। अब सर यहां पर दो तीन बातें हैं। जहां भारतीय संविधान का अनुच्छेद सोलह दो आपको निवास स्थान के आधार पर और बर्थ प्लेस के आधार पर नौकरियों में भेदभाव से निषेध करता है, तो क्या Haryana का ये जो कानून जो Haryana के लोगों को ही जॉब देने की बात करता है, क्या ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है? तो बिल्कुल मैं बात बता देना चाहता हूं कि एक सन ऑफ द सॉइल होता है जिसे हम लोग भूमिपुत्र कहते हैं, और भूमिपुत्र की अवधारणा का मतलब ये होता है कि संसाधन जो है, हमारे जो रिसोर्सेज है, उस रिसोर्सेज पर पहला हक वहां के लोगों का होना चाहिए।
वहां का
ये भूमिपुत्र की अवधारणा है।
बिल्कुल सर, इस बिल के अंदर स्पष्ट रूप से शायद ये बात भी ऐड की गई थी कि जहां पर ये कारखाने स्थापित होंगे वहां पर के उस जिले के जो लोग हैं, जैसे सौ लोग लेने हैं मान लेते हैं, तो 25 लोग तो दूसरे राज्यों से आ सकते हैं, पिचहत्तर Haryana के हैं, लेकिन उन पिचहत्तर में से भी 10 वो लोग होंगे जो उस जिले से संबंध रखते हैं।
हम्म। जी। अच्छा अच्छा।
ये बात भी ऐड कर दी गई। तो आपने जैसे ही नाम लिया भूमिपुत्र का, तो यहां से
हाँ, भूमिपुत्र वाले, जी जी। नहीं नहीं, भूमिपुत्र की अवधारणा से प्रेरित होकर ऐसा किया गया। मैं आपको बताऊं सर एक बात, Haryana से पहले ऐसा आंध्र प्रदेश भी कर चुका है।
बिल्कुल।
आंध्र प्रदेश भी प्राइवेट सेक्टर में 75% रिजर्वेशन आंध्र प्रदेश के लोगों के लिए कर चुका है। आंध्र प्रदेश का मामला आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट में है, विचाराधीन है, और बिल्कुल आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट ने आंध्र प्रदेश सरकार को नोटिस दिया है और नोटिस देकर यह भी कहा है, उन्होंने शब्द का प्रयोग किया it may, it may मतलब ऐसा हो सकता है, it may be unconstitutional.
अच्छा अच्छा,
High court ने कहा कि ये असंवैधानिक हो सकता है। तो अभी तक आंध्र प्रदेश का फाइनल जो वर्डिक्ट है वो अभी आया नहीं।
नहीं नहीं नहीं,
अब रही बात Haryana की, तो देखिए अनुच्छेद सोलह दो के आधार पर तो आप ऐसा नहीं कर सकते, निवास स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते। लेकिन आप कहेंगे कुछ राज्यों ने ऐसा कर रखा है, तो बिल्कुल भारतीय संविधान का अनुच्छेद सोलह तीन, अनुच्छेद सोलह तीन की जो धारा है वो ये कहती है कि निवास स्थान के आधार पर कुछ लोगों को प्राथमिकता दी जा सकती है, लेकिन ये Haryana सरकार को ऐसा करने का हक नहीं है, ये केवल संसद कर सकती है।
बिल्कुल सर,
संसद कानून बनाकर ये प्रावधान कर सकती है, लेकिन Haryana सरकार अपने स्तर पर इस प्रकार का काम नहीं कर सकती।
बिल्कुल कोर्ट में चले जाएं,
एक बात सर। दूसरी बात, अनुच्छेद सोलह दो और अनुच्छेद सोलह तीन की जो मैं बात कर रहा हूं सर, वो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के लिए है और ये बात प्राइवेट सेक्टर के लिए।
प्राइवेट सेक्टर की है।
तो प्राइवेट सेक्टर में आप कैसे कर सकते हैं? तो ये एक बहुत बड़ा प्रश्न उठेगा कोर्ट के अंदर। और चूंकि ये Haryana वाला जो कानून है उसको कोर्ट में चैलेंज किया जा चुका है और कोर्ट में विचाराधीन, और बिल्कुल punjab-haryana highcourt ने, चंडीगढ़ हाईकोर्ट ने बिल्कुल Haryana सरकार को नोटिस दे भी दिया है।
हाँ बिल्कुल किया
और मुझे लगता है कि तीन मुद्दे इनके सामने रहेंगे। देखिए भविष्य बताएगा कोर्ट क्या कहता है, ये तो भविष्य बताएगा। तीन मुद्दे सामने रहेंगे। एक, भारतीय संविधान का अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद उन्नीस एक, और जो मेरे मित्र हैं वो शायद पढ़ते हैं तो वो जानते होंगे, अनुच्छेद उन्नीस एक में छह प्रकार की स्वतंत्रताएं उल्लेखित कर रखी है। उनमें से जो छठी जो स्वतंत्रता है वो व्यवसाय करने की स्वतंत्रता है, वो वाणिज्य करने की स्वतंत्रता है। ये जो प्राइवेट सेक्टर वाले जो लोग हैं ये कोर्ट में जाएंगे और ये कोर्ट में जाकर कहेंगे कि साहब हम यहां पर व्यापार करने के लिए आए, हमको इसकी स्वतंत्रता है और आप हमें इस प्रकार का 75% रिजर्वेशन का प्रावधान लागू करना पड़ेगा, नहीं करोगे तो आपके ऊपर जुर्माना लगेगा, आपको ब्लॉक कर दिया जाएगा, ऐसी कंपनियों की ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा, बिल्कुल ऐसा प्रावधान है।
यहाँ पर, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर,
तो ये कंपनियां कोर्ट में जाएगी और ये कहेगी कि साहब हमारे अनुच्छेद उन्नीस एक जी में जो व्यापार करने की जो स्वतंत्रता है उसका उल्लंघन है, ऐसा वो कहेंगे।
बिल्कुल।
दूसरी बात ये कहेंगे कि साहब भारतीय संविधान का अनुच्छेद सोलह दो बर्थ प्लेस के आधार पर और रेजिडेंस के आधार पर किसी भी भेदभाव का निषेध करता है, तो इन्होंने कैसे कर दिया?
बिल्कुल
और तीसरी बात, अगर करने का हक है तो वो संसद को है सोलह तीन के तहत, इनको हक नहीं है। और चौथी बात, वो तो सरकारी सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में कैसे कर सकते हो?
बिल्कुल बिल्कुल सर, दोनों बातें हो गई सर,
सर सर अभी बात कंप्लीट नहीं हुई, एक बात मैं और जोड़ रहा हूं। मैं, मैं, मेरे ये मत नहीं है, मुझे ऐसा लगता है कि इस, इस आधार पर ये लोग कोर्ट में जा सकते हैं।
जा सकते हैं।
एक और आधार होगा, और पता क्या आधार होगा? इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ उन्नीस सौ बानवे के मामले में Supreme Court ने यह निर्णय दिया था कि रिजर्वेशन जो है 50% ही हो सकता है, और आपने 75% दे दिया।
फिफ्टी, बिल्कुल सर,
तो बहुत सारे आधार बनेंगे। व्यापार करने की स्वतंत्रता का उल्लंघन करता है, इस आधार पर जाएंगे। लोग कहेंगे बर्थ प्लेस के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते, इस आधार पर जाएंगे। रिजर्वेशन का जो कॉन्सेप्ट है वो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के लिए, प्राइवेट सेक्टर के लिए नहीं है, इस आधार पर जाएंगे। वो कह सकते हैं इस प्रकार का कानून बनाने का पावर संसद के पास है, इस आधार पर जा सकते हैं। और वो ये भी कह सकते हैं कि साहब 50% से ज्यादा रिजर्वेशन तो दिया ही नहीं जा सकता है, आपने कैसे दे दिया?
बिल्कुल। तो सर यहां से एक प्रश्न और भी सामने आ सकता है, जैसे बात करते हैं कि जैसे आपने बताया कि बहुत सारी कंपनियां हैं Haryana में आएंगी, अपने यहां पर उद्योग धंधे स्थापित करेंगी, और एक तरफ सरकार ने इस प्रकार का विधेयक लाकर, बिल लाकर और स्पष्ट कर दिया कि पिचहत्तर परसेंट Haryana के लोग होने चाहिए, तो सर वो सभी लोग कोर्ट में जाएंगे और कोर्ट में कहेंगे कि ये तो अनुच्छेद जैसे आपने अभी बताया उन्नीस के अंदर जो अलग अलग दे रखी है बातें, उसके अंदर व्यापार करने की स्वतंत्रता का उल्लंघन हो रहा है। अनुच्छेद सोलह दो के अंदर आप आपने बताया कि ये तो जन्म स्थान के ऊपर भी भेदभाव हो रहा है।
नहीं नहीं, ये मेरे विचार नहीं है, ये एक्चुअली मैं ये मैं, मैं कह रहा हूं कि ये लोग इन इन आधारों पर कोर्ट में जा सकते हैं, क्योंकि कोर्ट में जाने की तो सबको स्वतंत्रता है, तो किस किस आधार पर जा सकते हैं कोर्ट पर, ऐसा मैंने ये कहा बात है।
अच्छा, जा सकते हैं, बिल्कुल। तो सर कहां कोर्ट ये नहीं कह सकता उनको, कोर्ट ये भी तो कह सकता है कि बिल्कुल आप जो बातें कर रहे हैं वो ठीक है, लेकिन वो सारी की सारी बातें सरकारी उन्नीस वाली आपकी बात ठीक है क्योंकि आप व्यापार करने आ रहे हैं, व्यापार कीजिए, लेकिन व्यापार में हमने ये थोड़ी बंद किया कि पिचहत्तर परसेंट लोग ये Haryana व्यापार करेंगे।
हम्म।
यहां पर तो बात हो रही है व्यापार कीजिए, लेकिन आप व्यापार में जो लोगों को आगे और सहयोगी बना रहे हैं, आपका जो सहयोग करेंगे, उनमें वहां के लोगों का पिचहत्तर परसेंट आरक्षण होना चाहिए। तो कोर्ट ये भी कह सकती है कि ये सारे प्रावधान सरकारी नौकरियों में लागू होते हैं, प्राइवेट सेक्टर में। तो राज्य सरकार कहीं ना कहीं शायद अपने आप में ये बात ठीक है, शायद हो सकती है ठीक है।
नहीं देखिए, मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, बिल्कुल कोई भी सरकार जब काम करती है तो जनता की डिमांड के आधार पर करती है। और जितना मुझे याद आ रहा है कि जो Haryana के जो उप मुख्यमंत्री है दुष्यंत चौटाला जी, उनकी जो पार्टी है, उनकी पार्टी के मैनिफेस्टो में ये बात थी, और किसी पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो के अनुसार, अपने घोषणा पत्र के अनुसार कुछ काम किया है तो उसका लिए तो स्वागत है, लेकिन किसी पार्टी के मैनिफेस्टो में कोई बात लिख देने से वो बात संविधान के अनुकूल हो ये कोई जरूरी नहीं है।
हाँ जी सर, जी सर,
संविधान के खिलाफ में है या संविधान के अनुकूल है ये तो कोर्ट को देखना है, और हमको इंतजार करना पड़ेगा कि कोर्ट इस संदर्भ में क्या निर्णय करता है।
बिल्कुल
Haryana के मेरे मित्रों को तो ये बात बहुत अच्छी लगी होगी, बिल्कुल लगनी भी चाहिए, क्योंकि हर व्यक्ति रोजगार चाहता है।
और जब रोजगार नहीं मिलेगा तो इस प्रकार के प्रावधान करने होते हैं। लेकिन कई बातें संविधान, एक सबसे बड़ी कसौटी हमारे सामने संविधान है, संविधान के खिलाफ में नहीं होनी चाहिए, ऐसा मेरा कहने का आशय है।
बिल्कुल। तो सर ये तो चलो निजी क्षेत्र के अंदर इन्होंने प्रावधान किए हैं। अगर संविधान में देखें सर, संविधान का अनुच्छेद 16 एक या दो अनुच्छेद जितने भी देखते हैं, कहीं ना कहीं 15 के अंदर भी आरक्षण की बात की गई है, 16 में भी आरक्षण की बात है, दोनों में बातें अलग अलग है लेकिन आरक्षण की बात है।
जी।
जैसे 16 के अंदर बात करते हैं कि नौकरियों में आरक्षण की बात, एक तरफ कहता है कि नौकरियों में समानता होगी, दूसरी तरफ कह रहा है कि अनुच्छेद सोलह दो के अंदर भी आपको किसी प्रकार का भी फर्क नहीं देखा जाएगा, और आगे और भाग भी हैं तीन चार पांच, उनमें कह रहा है कहीं ना कहीं आरक्षण दिया जा सकता है।
जी। जी।
तो सर ऐसा कोई राज्य है भारत के अंदर जहां पर सरकारी नौकरियों में भी उसी राज्य के लोगों को आरक्षण दिया जा रहा है? ऐसा कुछ अलग से है। जैसे बात करते हैं कि आर्थिक आधार पर कमजोर लोगों को आरक्षण मिलेगा, यह बात दी गई है, शायद संविधान में दे रखी है।
बिल्कुल। जी। जी।
तो क्या सर, जैसे अभी मेरे शायद चर्चा में रहा है, आंध्र प्रदेश रहा है शायद, वहां पर सरकारी नौकरियों में वहीं के लोगों को आरक्षण दिया जा रहा है, तो ये सर संविधान का उल्लंघन।
जी। बिल्कुल बिल्कुल किया जा सकता है, किया। पर सर इस संदर्भ में कहाँ संविधान में खुद भी तो लिखा हुआ है, अनुच्छेद सोलह तीन में लिखा हुआ है कि अगर निवास स्थान के आधार पर कुछ लोगों को अगर प्राथमिकता देनी है तो इस विषय पर संसद कानून बना सकती है।
अच्छा,
संसद कानून बनाकर बिल्कुल उस राज्य के पर्टिकुलर नौकरियों में फला फला परसेंटेज रिजर्वेशन होगा, ऐसा प्रावधान किया जा सकता है, लेकिन ये पावर संसद के पास है।
और सर आरक्षण का जो यहां पर ये मुद्दा
और जो अंठानवा संविधान संशोधन हुआ था वर्ष 2013 में, उसके तहत कर्नाटक के जो पांच जिले हैं, रायचूर वगैरह है, उनके लिए प्रावधान किया गया था, पर संसद ने किया और कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया था।
संसद,
राज्य अपने स्तर पर ऐसा नहीं कर सकते।
और सर अगला जो मुद्दा उठता है यहां पर आरक्षण की बात उठी, तो आरक्षण की बात करें तो कहीं ना कहीं राज्य सरकारें अलग अलग राज्यों में अलग अलग आरक्षण का परसेंटेज है, कहीं 25 है, कहीं 10 है, कहीं हो सकता है तमिलनाडु जैसे राज्य में ज्यादा भी हो, तो 69।
जी। 69 है। जी।
तो सर ये 69 परसेंट आरक्षण चला गया, आरक्षण के जो परसेंटेज इतना, तो सर सरकार संसद इसके ऊपर कोई इन्होंने लिमिटेशन बना रखी है क्या कि इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए?
जी।
अगर बना रखी है तो फिर तमिलनाडु आगे कैसे चला गया?
बिल्कुल, बड़ा अच्छा प्रश्न है आपका। According to Indira Sawhney versus Union of the India 1992, Supreme Court ने स्पष्ट कहा था कि the maximum limitation of the reservation shall be 50 percentage, यानी आरक्षण की जो अधिकतम सीमा है वो 50 प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती है। लेकिन Supreme Court ने उसी वाद में ये भी कहा है कि विषम परिस्थितियों में, एक्सेप्शनल केसेस में ये सीमा बढ़ाई जा सकती है। जब तमिलनाडु में जिसकी आप बात करें कि 69 परसेंटेज रिजर्वेशन है, तो सर मैं बता देता हूं कि इस संदर्भ में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट हुआ, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में छियानवा संविधान संशोधन हुआ, उस संशोधन के संतानवा संविधान संशोधन हुआ, नाइन्टी सेवन्थ अमेंडमेंट हुआ था, सॉरी नाइन्टी सेवन नहीं, उस अमेंडमेंट का नाम है सेवेंटी Seventy six amendment, I think seventy six amendment हुआ और सेवेंटी सिक्स अमेंडमेंट के द्वारा तमिलनाडु में 69 परसेंट रिजर्वेशन का प्रावधान करके हमने नौवीं अनुसूची में शामिल किया।
संशोधन हुआ। नौवीं
अगर कोई राज्य में 50 परसेंट से ज़्यादा आरक्षण का प्रावधान करना है तो इसके लिए हमको संविधान में संशोधन करना पड़ेगा और उससे ही काम पूरा नहीं होगा, उस कानून को नौवीं अनुसूची में डालना पड़ेगा। उससे भी काम पूरा नहीं होगा, अगर किसी ने कोर्ट में चैलेंज किया तो हमें यह साबित भी करना पड़ेगा कि साहब वहां पर विषम परिस्थितियां थी, इस वजह से हमने इस लिमिट को क्रॉस किया। और सर आपने तो कहा इंदिरा साहनी वाद में कि विषम परिस्थितियों में बढ़ाया जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, ये जो नौवीं अनुसूची है ये बड़ी भयंकर अनुसूची है। इसके अंदर देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये सुनने को मिलता है कि इसके अंदर जो बातें आ गई अब उनको चैलेंज नहीं किया जा सकता। शायद किया जा सकता है।
नहीं नहीं, बिल्कुल सर चैलेंज किया जा सकता है। 24 अप्रैल 1973 जब केशवानंद भारती वाद में जब निर्णय आया था, उस निर्णय के बाद में नौवीं अनुसूची के किसी भी कानून को on the basic on the basis of the violation of the basic structure of the constitution, संविधान की आधारभूत संरचना के उल्लंघन के आधार पर चैलेंज कर सकते हैं, बिल्कुल चैलेंज कर सकते हैं।